हेलो गाइस, मैं हूं Anjali, आपके अपने चैनल commerce with Anjali में हाजिर हूं फिर एक नए वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। हम करने वाले हैं हमारे चैप्टर नंबर 8 यानी कि इशू ऑफ शेयर के इलस्ट्रेशन नंबर 9 का सॉल्यूशन। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। हमारा जो सॉल्यूशन है वो देखने से पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। अरे हाँ, वो तो मस्ट है यार, तो चलो देख लेते हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं calls in arrear, sorry calls in advance क्या होता है उसके बारे में। तो ऑलरेडी हमने कॉल्स इन अरियर्स वाला कंसेप्ट क्या कर लिया है, क्लियर कर लिया है। तो हम यहाँ कॉल्स इन एडवांस करेंगे। हमारा कॉल्स इन अरियर्स मतलब क्या था, बाकी था। कॉल्स इन एडवांस मतलब हमको क्या कर दिया, पहले ही क्या कर दिया, पे कर दिया है। पहले पे कर दिया है मतलब क्या कि हमको मतलब जब हमारा एप्लीकेशन कैसा था, रुक जाओ, ये हमारा एप्लीकेशन का, फिर हमारा अलॉटमेंट आता है, फिर हमारा कॉल्स आता है, ठीक है। अब उसमें भी फर्स्ट कॉल, सेकंड कॉल ऐसे होता है, यही होता है। तो एप्लीकेशन दिया, फिर अलॉटमेंट के टाइम पे हमको क्या कर दिया, कॉल का पैसा दे दिया। मतलब हमको कॉल का क्या कर दिया, हम फ्यूचर में मांगने वाले थे, उसने क्या किया, हमको पहले ही क्या कर दिया, कॉल का पैसा एक्स्ट्रा दे दिया। तो हमारे ऊपर क्या हो गया, एक बर्डन क्रिएट हो गया कि भाई जो चीज़ हुई नहीं है हमको वो पहले ही दे दिया है। समझ में आ रहा है। तो वो हमारा क्या हो गया, एक तरफ से क्या हो गया, लाइबिलिटी हो गया, एक टेंशन हो गया कि मतलब भाई अब तो हमको क्या करना पड़ेगा, सामने वाले का हमारे पास एडवांस पैसा रखा हुआ है, एक्स्ट्रा पैसा रखा हुआ है, ठीक है, उसको क्या करना पड़ेगा, सहेज के रखना पड़ेगा। तो क्या बोला है, कंपनी में रिसीव कॉल इन एडवांस। क्या होता है, कंपनी क्या कर सकती है, रिसीव कर सकती है कॉल्स इन एडवांस, मतलब पहले ही क्या करे, कॉल का पैसा रिसीव कर सकती है। The amount paid by the share holder of a company before the particular call. Call मतलब क्या होना, एप्लीकेशन दिया, फिर अलॉटमेंट दिया मतलब, और फिर कॉल का पैसा मांगे हम, उससे पहले उसने क्या कर दिया, कॉल का पैसा दे दिया। तो उस केस में क्या होगा, हमारा ये जो पैसा आया उसको क्या बोलेंगे, कॉल्स इन एडवांस, ठीक है। The liability of the company, ये क्या है, लाइबिलिटी होती है कंपनी की। क्या होता है, एक बर्डन होता है ना भाई, दूसरे का पैसा हमारे पास है, तो ये एक तरफ से क्या गया, बर्डन है। अब बर्डन है तो वो मेरी लाइबिलिटी हो जाएगी। And should be transfer to calls in advance account. इसका अपना एक अकाउंट बनेगा, क्या, कॉल्स इन एडवांस अकाउंट करके, ठीक है, उसमें ट्रांसफर करेंगे। It is adjusted with the respective call, मतलब रिस्पेक्टिव कॉल मतलब कॉल्स इन एडवांस के, made in future till the it is shown as liability in the balance sheet. मतलब क्या होना चाहिए, उसका एडजस्ट खुद ही से होगा, मतलब एडजस्ट होगा मतलब क्या होने वाला है, डेबिट होने वाला है और कहीं क्रेडिट होने वाला है, ये आपस में ही एडजस्ट हो जाएगा। मतलब कि जहां मेरे को कॉल्स इन एडवांस मिला है, ठीक है, वहां पे अपना हमारा क्या हो जाएगा, और फिर जहां पे एक्चुअल में मिलना था वहां से कर देंगे हम लोग एडजस्ट। समझ में आ रहा है? तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, कॉल क्वेश्चन को देख लेंगे। हमारा क्या है, illustration number 9, Archana limited. Second colour change कर लेते हैं।
कर लेते हैं, ठीक है। ये क्या है? Illustration number nine, Archana limited issue ten thousand share of rupees ten each at twelve payable. मतलब दस का शेयर था, बारह पे लिया, मतलब क्या कर रहे हैं? प्रीमियम कर रहे हैं। समझ में आ रहा है? दो रुपए का क्या है? प्रीमियम। हम्म, पेबल एज, पेबल कैसे हो रहा है? तीन एप्लीकेशन पे, ठीक है, बारह रुपए कैसे कैसे पे होगा देख लेते हैं। पांच अलॉटमेंट पे होगा, अब जिसमें से विद प्रीमियम, यानी कि हमारा अलॉटमेंट में दो रुपये प्रीमियम है तो तीन रुपया क्या हो गया? अलॉटमेंट का हो गया, और जो दो रुपया है वो हमारा क्या हो गया? प्रीमियम का हो गया, सिक्योरिटी प्रीमियम का अमाउंट हो गया, करेक्ट। अब four on first final call, क्या हो रहा है? फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे चार रुपया, मतलब तीन प्लस पांच प्लस चार कितना हो गया? बारह हो गया। टोटल हमारा यही हो गया, ठीक है। Application were received for rupees eight thousand, ये लो अंडर सब्सक्राइब है, याद आया? एक तो सिक्योरिटी प्रीमियम का हमने देख लिया, अभी देखो इसमें कितने सारे वैरायटी आपको क्या हो रहा है, illustration number one two three four five सब आपको मिक्स मिलने वाले हैं। तो अब देखो क्या हो रहा है, सिक्योरिटी प्रीमियम हमने एक वैरायटी देखी, फिर उसके बाद में हम क्या देख रहे हैं, अंडर सब्सक्राइब भी है, करेक्ट। तो अंडर सब्सक्राइब है, टेन थाउजेंड शेयर था, आठ ही हजार लोग ने सब्सक्राइब किया, मतलब आठ हजार लोग ने ही इन्वेस्ट किया, दो हजार लोगों ने नहीं किया, ठीक है। Share only Ketan a holder of rupees 400 shares made the full payment at the time of allotment. क्या हो रहा है, जो चार सौ रुपया केतन नाम के बंदे ने चार सौ, सॉरी, चार सौ शेयर लिए थे ना, उसने क्या किया, पेमेंट नहीं किया। किसका नहीं किया है? अलॉटमेंट का, ठीक है। Ketan, a holder of 400 share, made the full payment of, sorry, full payment at the time of allotment, sorry, uh, मैंने कॉल्स इन अरियर्स पे चले गए। उसने क्या किया है, अलॉटमेंट के टाइम पे ही क्या कर दिया है, जो 400 शेयर जिसने लिया था उसने क्या कर दिया है, पेमेंट कर दिया है हमारे आगे के कॉल का, यानी फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का। समझ में आ रहा है? उसने क्या किया, अलॉटमेंट के टाइम पे ही क्या कर दिया, पेमेंट कर दिया है। तो क्या हो गया, एडवांस में अलॉटमेंट के टाइम पे आ गया है, ठीक है। अलॉटमेंट में हम रिसीव करेंगे लेकिन दिखा देंगे कि भाई अलॉटमेंट का इतना है और कॉल्स इन एडवांस मतलब हमको कॉल्स का पैसा पहले मिल गया है वो इतना है। समझ में आ रहा है, वो हमको दिखाना है, ठीक है। फिर जब हमारा एक्चुअल में कॉल का पैसा लेने का बारी आएगा ना, वहां पे हम जाके क्या कर देंगे, एडजस्ट कर देंगे कि भाई कॉल्स इन एडवांस वहां हुआ था ना, वही कॉल्स इन एडवांस हमको क्या करना है, यहाँ पे मिला के लिखना है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। ये हमारा हो गया क्वेश्चन तीन, हमारे को कहाँ देना है, एप्लीकेशन पे पांच, जिसमें से तीन रुपया हमारा क्या है, एप्लीकेशन सॉरी अलॉटमेंट का, और दो रुपया प्रीमियम का, और चार ऑन फर्स्ट कॉल, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए, हम सम करेंगे। ये हमारा हो गया ढांचा, हम वहां पे लिखेंगे क्या, इन द बुक्स ऑफ, नाम क्या है भाई कंपनी का, अर्चना लिमिटेड, ठीक है। तो in the books of Archana limited.
ठीक है, in the books of Archana limited, ठीक है। ये हो गया हमारा, ये हमारा क्या आ गया, ढांचा आ गया। तो हम इस ढांचे यानी हमारे फॉर्मेट के अंदर क्या करेंगे, पुट करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले एप्लीकेशन की एंट्री आती है। एप्लीकेशन में हमको क्या करना होता है, सबसे पहले रिसिप्ट, फिर उसके बाद में ट्रांसफर। तो रिसिप्ट में क्या आने वाला है, बैंक अकाउंट डेबिट होने वाला है। मैंने हमेशा बोला रिसिप्ट की एंट्री आएगी तो क्या होगा, बैंक अकाउंट डेबिट होगा। तो हम कर लेते हैं बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है। यहाँ हमारा बैंक अकाउंट डेबिट हो गया। फिर क्या होगा, किससे पैसा आने वाला है, इक्विटी शेयर एप्लीकेशन से। तो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन लिख लेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ शेयर एप्लीकेशन लिखा हुआ है, आपको पूरा लिखना है इक्विटी शेयर एप्लीकेशन अकाउंट, ठीक है। फिर हमारा क्या आएगा, नरेशन आएगा, being application money on eight thousand share at रुपये एट थाउजेंड टेन थाउजेंड का इशू किया था। ये क्या हुआ, अंडर सब्सक्राइब हुआ। तो हमको क्या करना है, अपनी जो बेइज्जती है उसको भूल जाना है। याद आया कुछ, मैंने अंडर सब्सक्राइब में बताया था, उसको भूलते हुए हमको क्या करना है कि हमने आठ हजार ही शेयर इशू किए थे, हमको उसी पे ध्यान देना है। क्या किया था हमने, आठ हजार शेयर इशू किया था, दस हजार नहीं, क्योंकि वो हमारी दस हजार वाली बेइज्जती, दो हजार लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं, ठीक है। तो चलो, तो ये हो गया आठ हजार शेयर। अच्छा, सब्सक्राइब से याद आया भाई, चैनल में अगर नए हो तो भी सब्सक्राइब करो भाई, पुराने हो तो लाइक करके जाओ भाई, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो, ठीक है। यहाँ के सब्सक्राइब से आप भी सब्सक्राइब करो। चलो, तो टू शेयर एप्लीकेशन अकाउंट हमारा आ गया, आठ हजार आएगा, दस हजार नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि हमारी बेइज्जती हुई है, हम लोग दस हजार का शेयर इशू कर रहे हैं, लेकिन आए कितने लोग, सिर्फ और सिर्फ आठ हजार लोग, ठीक है। आठ हजार के हिसाब से कितना आने वाला है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड हमारा आ जाएगा वहां पे, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। फिर डेबिट क्रेडिट अमाउंट दोनों क्या होता है, सेम होता है, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है, आ गया, ठीक है। फिर हमारा क्या आने वाला है, शेयर एप्लीकेशन अकाउंट, ठीक है। यहाँ पे क्या है, क्रेडिट, यहीं पे उठा के हमको सेकंड एंट्री में क्या करना होता है, उसको डेबिट करना होता है। फिर हमारा यहाँ पे क्या है, ट्रांसफर किसमें होगा, शेयर कैपिटल में, तो हम शेयर कैपिटल अकाउंट लिख लेंगे। अब लेकिन यहाँ पे क्या है, सिक्योरिटी प्रीमियम भी था, तो सिक्योरिटी प्रीमियम कहाँ पे आने वाला है, अलॉटमेंट में आने वाला है, तो ये गलती मत कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, जितने का ट्रांसफर रिसीव हुआ उतना ही हमारा ट्रांसफर भी होगा, twenty four thousand, twenty four thousand, ठीक है। अब अलॉटमेंट में क्या होता है, सिक्योरिटी प्रीमियम एडजस्ट करते हैं। तो सबसे पहले से अलॉटमेंट के एंट्री में क्या आएगा, ड्यू का एंट्री आएगा, फिर रिसिप्ट का एंट्री आएगा। ड्यू जिसका डेबिट, सॉरी जिसका ड्यू उसका डेबिट, यही हमारा था फंडा। तो जिसका ड्यू उसको डेबिट कर लिया, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट यानी equity share allotment account debit, correct. अब क्या करना है हमको, ड्यू की एंट्री है, तो शेयर अलॉटमेंट कहाँ पे आने वाला है भाई, इक्विटी शेयर कैपिटल में, तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट लिखेंगे हम लोग, शेयर कैपिटल लिख लिया। लेकिन यहाँ पे साथ में क्या आने वाला है, सिक्योरिटी प्रीमियम भी आने वाला है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम हम यहाँ पे लिख लेंगे, शेयर प्रीमियम अकाउंट या फिर सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अब इससे पहले हम लोग देख लेते हैं हमारा कैसे कैसे है। शेयर कैपिटल कितने का है, आठ हजार का, ठीक है।
इंटू शेयर कैपिटल हमारा एक्चुअली में अलॉटमेंट कितने का है, पाँच रुपए का, करेक्ट ना, जिसमें से तीन रुपए क्या है मेरा शेयर कैपिटल का है, ठीक है। अब वन सेकेंड, हाँ अच्छे से कर देते हैं। तो ये मेरा तीन रुपया है और फिर ये आठ हजार इंटू टू किसका है, सिक्योरिटी प्रीमियम का। पाँच रुपया अलॉटमेंट में था ना, तो तीन रुपया क्या हुआ अलॉटमेंट का है और दो रुपया क्या है सिक्योरिटी प्रीमियम यानी शेयर प्रीमियम का है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, ठीक है। तो अब देख लेते हैं आगे, अमाउंट लिख लेंगे twenty four thousand, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर और एट टू ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन, तो हमारा टोटल कितना है फोर्टी थाउजेंड, ये हमारा आ जाएगा, ठीक है। नरेशन लिख लेंगे, being allotment money on eight thousand share at five per share receive due, ठीक है। अब रिसीव की एंट्री करेंगे तो रिसीव में कुछ नहीं करना है हमको, जो हमारा शेयर अलॉटमेंट है सिंपली हम बैंक अकाउंट डेबिट करेंगे, फिर शेयर अलॉटमेंट को क्या कर देंगे क्रेडिट कर देंगे। अमाउंट कितना है हमारा forty thousand, forty thousand, simple. ये हमारा अब तक तो जैसा हम लोग करते आए हैं वैसा था, लेकिन अलॉटमेंट के बाद जो हमारा कैप सॉरी कॉल्स वाला था उसमें क्या हो गया था, हमने अलॉटमेंट में एक्स्ट्रा रिसीव किया था ना, ठीक है। वन सेकेंड, हाँ यहाँ पे हमने क्या किया था, एक्स्ट्रा रिसीव किया था, तो कॉल्स इन एडवांस हमारा आ जाएगा अलॉटमेंट के टाइम पे। अभी देखो ये मेरा शेयर अलॉटमेंट फोर्टी थाउजेंड है, वो फिक्स है, ठीक है, ये फिक्स है मेरा। क्या हुआ, ये जो डेबिट था उसी को हमने क्रेडिट किया, फोर्टी थाउजेंड ये फिक्स हो गया। जो मेरा कॉल्स इन एडवांस है वो कितने का एडवांस हुआ है, फोर हंड्रेड का, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं कितने का, फोर हंड्रेड का। किसका एडवांस रिसीव हुआ है हमको, कॉल्स का, मालूम है ना किसका रिसीव हुआ है, कॉल्स का रिसीव हुआ है एक्स्ट्रा। कॉल्स कितने की है हमारी, फोर रुपीज की, तो हम क्या करेंगे फोर कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, लिख लेंगे हमारा कितना आएगा, four hundred into four sixteen hundred, ठीक है। फिर हमारा यहाँ पे टोटल आ जाएगा बैंक अकाउंट में forty one six hundred. Clear नहीं क्लियर तो मैं फिर से बताती हूँ, देखो तो जो इसको बैक कर लेते हैं फिर आपको अच्छे से समझेगा, एक मिनट। हाँ देखो हमको क्या करना आता है, रिसीव हमारा ये अलॉटमेंट हुआ, हमने क्या किया था एडवांस में रिसीव किया था, ठीक है, एडवांस में रिसीव किया था at the time of allotment. किसका पैसा रिसीव किया है, कॉल में आने वाला था, लेकिन हमने अलॉटमेंट के टाइम पे ही क्या कर लिया है, रिसीव कर लिया है। अब जब हमने अलॉटमेंट के टाइम पे रिसीव कर लिया तो यहाँ पे दिखाना पड़ेगा ना कि भाई अलॉटमेंट का अलग है और हमने कॉल का अलग से रिसीव किया है, वो एडवांस में उसको अलग दिखाना है, तो हम अलग अलग कर लेंगे। टू शेयर अलॉटमेंट हम क्या लिख लेंगे, टू कॉल्स इन एडवांस। वहाँ पे कॉल्स इन अरियर्स क्या आता था, डेबिट आता था, यहाँ पे क्या होगा, क्रेडिट होगा, ठीक है, अलॉटमेंट में। अब अब हम क्या करेंगे, जो हमारा 400 का था ना, 400 का जो शेयर था उसका हमने कॉल एक्स्ट्रा रिसीव किया, तो ये 400 400 का शेयर और हमने पैसा किसका एक्स्ट्रा रिसीव किया, कॉल का। कॉल का वैल्यू कितना है, मतलब कॉल पे कितना पैसा मिलने वाला था, चार रुपया, तो हम क्या कर देंगे, इंटू कर देंगे, ठीक है। अब शेयर अलॉटमेंट यहाँ पे डेबिट में कितना है, फोर्टी थाउजेंड, तो क्रेडिट में भी सेम आने वाला है, ये फिक्स है, ठीक है। फिर हमारा जो टोटल आएगा फोर हंड्रेड इंटू फोर, फिर ये दोनों का टोटल उठा के क्या होगा, डेबिट अमाउंट में आ जाएगा। क्लियर, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये हमारा कॉल्स इन एडवांस का हो गया, ठीक है। बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट, ये हमारा नरेशन हो गया। अब ये हमारा आ गया ढांचा। फिर अब हमको क्या करना है, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का लिखना है। लेकिन फर्स्ट एंड फाइनल कॉल में हमने क्या किया था, पहले ही पैसा रिसीव किया है, तो जो नॉर्मल ड्यू की एंट्री आती है वो हम लोग कर लेंगे, जिसका ड्यू उसको डेबिट कर लेते हैं, जो भी जो भी चेंज होते हैं ना वो रिसिप्ट में होते हैं, ठीक है। तो पहले ड्यू का एंट्री जैसा नॉर्मल होता है वो कर लिया हम लोग ने। To share capital account final call eight thousand और चार रुपए के हिसाब से कितना आएगा हमारा, एट फोर ज़ा थर्टी टू, कितना हो गया थर्टी टू थाउजेंड, ठीक है। अब नॉर्मल बैंक अकाउंट आता है रिसिप्ट वाले में, बैंक अकाउंट आया, to share first and final call हम लिखते थे, यही हमारी जनरल एंट्री होती थी रिसिप्ट में। लेकिन यहाँ पे हमने क्या किया था, ऑलरेडी क्या किया है, first and final call account कितना है थर्टी टू थाउजेंड, करेक्ट, तो वो थर्टी टू थाउजेंड लिख लेंगे। लेकिन हमने बैंक में एक्चुअली में रिसीव कितना किया है, फोर हंड्रेड का नहीं रिसीव किया है हमने, समझ में आ रहा है। तो जो हमारा कॉल्स एंड एडवांस मतलब एक्चुअली में बैंक का कितना रिसीव हुआ है, एट थाउजेंड में से हमने सिर्फ सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का ही क्या किया है, रिसीव किया है बैंक का पैसा, है ना, चार सौ का नहीं रिसीव किया, उसने यही बोला था। तो सात हजार छह सौ लोगों का रिसीव किया कितने के हिसाब से, चार हजार, चार रुपए के हिसाब से, ठीक है। और जो हमारा कॉल्स इन एडवांस है जो हमने किया था वो भी आ जाएगा, ये देखो कॉल्स इन एडवांस हमारा कितने का आने वाला है, चार सौ का चार के हिसाब से, करेक्ट, वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। अब हम क्या कर लेंगे, इसको वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। फिर हम नरेशन लिखेंगे, तो ये हमारा नरेशन हो गया, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, एडजस्ट हो गया, ठीक है। तो आई होप ये आपका कॉल्स इन एडवांस भी समझ में आया होगा। तब तक के लिए do like share and comment. If you enjoy the content of this video click the subscribe button so you can receive more content like this.